हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम इन दो कलरों की वूल से बेस वाला कलर हम रखेंगे ब्लू कलर और डिज़ाइन डालने के लिए ऊपर रखेंगे हम वाइट कलर। इन दो कलरों की उनसे बहुत ही सुंदर हम एक Knitting design बनाएंगे। बिल्कुल अलग हटके डिज़ाइन है, डिफरेंट डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को आप बच्चों के स्वेटर में, जैकेट में, cardigan में, कैप में, सॉक्स में, किसी में भी डालिए, सभी में डल के रेडीमेड से भी सुंदर ये डिज़ाइन बनता हुआ आएगा। तो चलिए सीख लेते हैं कि इन दो कलरों की वूल से हमने इस डिज़ाइन को किस तरह से बनाया है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सिंगल धागे से एट के मल्टीपल में फंदे लेके टू फंदे मैंने एक्स्ट्रा लिए हैं और नीडल ली है यहाँ पर मैंने टेन नंबर की। तो यहाँ पर फंदे डाल के मैंने एक सीधा एक उल्टे का ये छोटा सा बॉर्डर बनाया चार सिलाइयों का। आपको जो भी बॉर्डर पसंद है आप बॉर्डर बनाइए, जो बॉर्डर आपको पसंद है। और यहाँ से मानिए डिज़ाइन की हमारी पहली सिलाई सीधी सिलाई। तो इस सिलाई में हम यहाँ पर सेकंड कलर लगाएंगे वाइट कलर। पूरी सिलाई को ऐसे हम सीधा सीधा बनाते हुए हम कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी सिलाई, इसे हम पूरी रो को ऐसे सीधा सीधा बना ये तो मैं बना लेती हूँ सीधा सीधा। तो ये देखिए पहली सिलाई को हमने पूरी सिलाई को सीधा सीधा यहाँ पर बनाते हुए कंप्लीट किया। डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टी सिलाई, दूसरी सिलाई को हम यहाँ पर देखिए पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा ही बनाएंगे। तो मैं उल्टा उल्टा बना लेती हूँ दूसरी रो को उल्टी साइड से। तो ये दूसरी सिलाई मैंने उल्टी साइड से पूरी सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लिया। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई और यहाँ पर देखिए सीधी सिलाई। तीसरी सिलाई को हम किस तरह से बनाएंगे, बेस वाला कलर हम यहाँ पर तीसरी सिलाई में लगाएंगे। तो किस तरह से पहले फंदे को आप बेस वाले कलर से सीधा बनाइए इस तरह से, एक फंदा स्किप कीजिए इस तरह से। आगे छह फंदे फिर से हम बेस वाले ब्लू कलर से सीधे बनाएंगे। दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब दो फंदे ऐसे ही हम स्किप करेंगे। आगे छह फंदे फिर से हम ब्लू कलर से सीधे बनाएंगे। तीन, चार, पाँच, छः। आगे दो फंदे फिर से ब्लू कलर से सीधे बनाएँगे। आगे फिर से छह फंदे हम ब्लू कलर से सीधे बनाएँगे। तीन, चार, पाँच, छ। एक फंदे को स्किप करेंगे, लास्ट वाले को फिर से ब्लू कलर से सीधा बनाएँगे। तो ये हमने यहाँ पर देखिए तीसरी सिलाई को सीधी साइड से हमने बनाते हुए कंप्लीट किया। डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टी सिलाई। चौथी सिलाई में हमने जो ब्लू वाले फंदे हैं इनको उल्टे बनाना, जो वाइट वाले फंदे हैं इनको हमने स्किप करना, यानी कि बगैर बुने उतारना। वाइट वाले को ऐसे ही उतारेंगे, ब्लू वाले को उल्टा बनाएँगे। तो हम ब्लू वाले फंदों को उल्टा उल्टा बना लेते हैं इस तरह से, और जो ये वाइट वाले फंदे हैं इनको ऐसे स्किप कर लेंगे। फिर से ब्लू वाले फंदे हैं इनको हम ऐसे ही उल्टे बनाएँगे। छह फंदे ब्लू वाले उल्टे बनाए, वाइट वाले को स्किप करेंगे। ब्लू वाले फंदे फिर से हम उल्टे बनाएँगे, वाइट वाला स्किप, लास्ट वाला फंदा ब्लू वाला भी सीधा बना लेंगे लास्ट में उल्टे साइड से। तो ये हमने यहाँ पर फोर्थ रो को उल्टी साइड से बनाते हुए कंप्लीट किया। डिज़ाइन की फिफ्थ रो यानी कि पांचवी सिलाई सीधी सिलाई। पांचवी सिलाई को थोड़ा सा अब ध्यान से देखिए कि किस तरह से बनाएँगे। तो ये पांचवी सिलाई में अब हम सेकंड कलर ये वाइट कलर लगाएँगे। वाइट कलर से सीधा बनाएँगे इस तरह से पहले फंदे को। अब हमने क्या करना है, ये फंदा इधर लेके आना है और ये दो फंदे इधर लेके आएँगे। तो किस तरह से बैक से हम इन दोनों फंदों में नीडल डाल के इस तरह से इस फंदे को यहाँ लेंगे और इन दो फंदों को आगे डाल लेंगे इस तरह से। अब इस फंदे को वाइट एक के ओर बनाएँगे इस तरह से, इसको ऐसे ही स्किप कर लेंगे। जो ये वाइट वाला फंदा है इसको हम ऐसे ही वाइट ही बनाएँगे। तो ये दो वाइट आ गए, एक ब्लू मैंने स्किप कर लिया है, एक वाइट आ गया है हमारा इस तरह से। अब यहाँ पर देखिए ये दो फंदे और हम बीच वाले हैं, इनको ब्लू वालों को हम वाइट कलर से सीधा बनाएँगे। ये तीन फंदे हो गए हमारे। अब जो ये फंदा है ये इधर आएगा और ये फंदे दो ब्लू यहाँ पर आएँगे। तो किस तरह से इस वाइट वाले में नीडल डाल लेंगे हम, इस दो को ऐसे निकाल के बैक से हम वापस नीडल में इसमें डाल लेंगे दोनों फंदों को, और इसको वाइट वाले को यहाँ पर रखेंगे। इस वाइट को भी हम वाइट कलर से ही सीधा बनाएंगे। तो एक इधर आ गया, एक इधर, क्रॉस में हमारा ये इस तरह से बन गया। अब इसको ऐसे ही स्किप कर लेंगे हम बगैर बुने। इस फंदों को लेंगे, सीधा बना लेंगे इस तरह से। अब ये वाइट वाला फंदा है, ये इधर आएगा इन दो के पीछे, ये दो ब्लू वाले ही ये आगे आएंगे। तो बैक लूप से हम इनको इस तरह से नीडल में डालेंगे, इसको इधर डालेंगे। अब इन दो को पीछे से यहाँ पर डाल लेंगे और इसको भी सीधा बनाएंगे इस तरह से। इसको ऐसे ही स्किप कर लेंगे। अब इसको वाइट वाले को सीधा बनाएंगे इस तरह से। अब जो ये बीच वाले चार फंदे हैं, इनमें से दो फंदे हम वाइट से बनाएंगे, तो एक और दो। अब जो ये वाइट वाला बीच में दो फंदे हमारे आए हैं, ये आगे आएगा, ब्लू वाले पीछे जाएंगे। तो वाइट वाले में ऐसे नीडल डाल लेंगे हम और उन ब्लू वाले को निकाल के और पीछे से हम इन दोनों को वापस नीडल में डाल लेंगे, इसको आगे डालेंगे। इसको अब हम सीधा बनाएंगे इस तरह से। ब्लू वाले को स्किप करेंगे, इसको फिर से हम सीधा बनाएंगे इस तरह से। अब जो ये, ये वाला वाइट है, ये इधर जाएगा इस तरफ, तो ये दो ब्लू वाले आगे आएंगे, वाइट वाला इधर आएगा तीसरे नंबर पे। तो बैक लूप से हम दोनों में ऐसे नीडल डाल के वाइट वाले को लेफ्ट नीडल पे लेंगे और अब इन दोनों फंदों को भी लेफ्ट पे डाल लेंगे। तो अब एक सीधा आएगा, ब्लू वाले को स्किप कर लेंगे हम इसको इस तरह से। अब इस वाइट वाले को भी सीधा बुन लेंगे हम और दो फंदे हम ये और बुनेंगे, एक दो। अब जो ये वाइट वाला है ये आगे आएगा, ब्लू वाले पीछे जाएंगे। तो आगे से ऐसे नीडल डालेंगे और इसको इस तरह से पीछे से इन दोनों फंदों में हम को हम नीडल में इस तरह से डाल लेंगे, इसको आगे पलट के डालेंगे, इसको सीधा, इसको भी, इसको सीधा बनाए, इसको स्किप करेंगे, इसको फिर से सीधा बनाएंगे और लास्ट वाले को भी हम सीधा ही बनाएंगे। तो ये पांचवी सिलाई हमारी इस तरह से बन के कंप्लीट है। डिजाइन की छठी सिलाई, छठी सिलाई को हमने किस तरह करना, ब्लू वाले फंदे स्किप करेंगे, वाइट वाले को उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो वाइट वाले उल्टे बनाए जाएंगे, ब्लू वाले स्किप करेंगे। फिर से वाइट वाले ये चार फंदे हैं, इनको उल्टा बनाएंगे। फिर एक ब्लू वाला स्किप करेंगे, फिर से एक दो वाइट आए हैं, इनको भी उल्टा बनाएंगे, इसको फिर से स्किप।
तो ये छठी सिलाई हम ब्लू वाले फंदे स्किप करके वाइट वाले को उल्टा उल्टा बनाते हुए हम छठी सिलाई को कंप्लीट करेंगे इस तरह से। ब्लू वाला स्किप, वाइट वाले भी उल्टे, लास्ट वाला उल्टी साइड से सीधा। तो ये हमने यहाँ पर छठी सिलाई को उल्टी साइड से बना के कंप्लीट की इस तरह से। डिज़ाइन की सातवीं सिलाई, सातवीं सिलाई को हम किस तरह से बनाएंगे, तो सातवीं सिलाई को हम फिर से वाइट कलर से ही बनाएंगे। इस फंदे को हम पहले फंदे को वाइट कलर से सीधा बनाएंगे, अगले को भी हम सीधा ही बनाएंगे। अब जो ये वाइट ब्लू वाला फंदा है हमारा, इसको हम इधर लेके जाएंगे, तो इस वाइट से आगे लेके आएंगे, वाइट वाले को इधर लेके आएंगे। तो इसको हम बैक लूप से वाइट वाले को एक फंदे को ऐसे डालेंगे और ब्लू वाले फंदे को यहाँ से ऐसे इसको यहाँ पर डालेंगे। इस तरह से करके इसको हम वाइट कलर से ऐसे बनाएंगे। इसको भी अब वाइट कलर से ही सीधा बनाएंगे इस तरह से। अब बीच वाले जो ये फंदे हैं दो, इनको भी सीधा बनाएंगे, एक दो। अब फिर से ये ब्लू वाला फंदा इधर आएगा और वाइट वाला इधर आएगा। तो इसे हमने किस तरह से करना है, इसको ऐसे लेंगे हम और वाइट वाले को पीछे से निकाल के इसको यहाँ पर डालेंगे। अब इसको पलट के ऐसे सीधा करेंगे, सीधा बना लेंगे, एक ये सीधा, एक ये, एक ये, यहाँ पर ये फंदे सीधे है। अब ब्लू वाला इस वाइट की जगह आएगा, वाइट वाला इधर आएगा। तो बैक लूप से हम इसको ऐसे डालेंगे और ब्लू वाले को इधर लेके आएंगे, इसको आगे डाल लेंगे इस तरह से। अब इन दोनों को हम सीधा बनाएंगे वाइट कलर से इस तरह से। अब जो ये फंदे हैं हमारे बीच वाले, इनको ऐसे दो को और सीधा बनाएंगे। अब जो ये ब्लू वाला है ये इधर आएगा, आगे आएगा, वाइट वाला इधर जाएगा। तो इसमें नीडल डाली, पीछे से वाइट निकाल के पीछे से हम वापस लेफ्ट नीडल में लेके इसको ऐसे रखेंगे, इसको फिर से सीधा बनाएंगे। अब बीच वाले जो ये तीन फंदे हैं इनको भी सीधा बनाएंगे हम।
अब ये वाला फंदा इधर आएगा, इधर जाएगा ब्लू वाला, वाइट वाला इधर आएगा। तो पीछे से हम ऐसे डालेंगे और इस ब्लू को हम यहाँ डालेंगे। अब इन दोनों को भी हम सीधा वाइट कलर से ही बनाएंगे। अब ये फंदे हैं, इनको दो को और हम सीधा बनाएंगे। अब ब्लू वाला फंदा वाइट वाले की जगह आएगा, वाइट वाला ब्लू वाले की जगह, इस तरह से इसको आगे डाल लेंगे। और अब इन फंदों को हम सीधा सीधा बुन लेंगे सभी फंदों को। तो ये सातवीं सिलाई हमारी यहाँ पर इस तरह से बन के कंप्लीट है। डिजाइन की आठवीं सिलाई उल्टी सिलाई, आठवीं सिलाई को पूरी सिलाई को हम एक एक फंदा लेते हुए उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे। आठ सिलाई का डिजाइन है और सोलह सिलाइयों में ये कंप्लीट होता है। तो ये आठवीं सिलाई में उल्टी उल्टी बना लेती हूँ। तो आठवीं सिलाई को पूरी रो को उल्टा उल्टा बना लिया। नौवीं सिलाई, नौवीं सिलाई में अब हमें क्या करना, जैसे पहली सिलाई बनाई थी इसी तरह से बनाई जाएगी, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा चेंज होगा।
जैसे हमने तीसरी सिलाई यहाँ से बनाई थी ब्लू कलर का धागा लगा के, तब हम इसको बनाएंगे।
यहाँ पर हमने एक फंदा ब्लू फंदा ब्लू कलर से बनाया था, फिर हमने एक फंदा वाइट कलर से स्किप किया था। अब की बार यहाँ पर हम चार फंदे ये ब्लू कलर से बना के सीधे ये बीच वाले दो फंदे स्किप करेंगे हम यहाँ से फिर से। तो किस तरह से नौवीं सिलाई को, तो एक दो तीन चार, चार फंदे ब्लू कलर से, फिर से दो फंदे यहाँ पर स्किप कर लेंगे। फिर से अब हम छह फंदे ब्लू कलर से आगे बनाएंगे, जैसे पहली सिलाई में बनाए थे, तीन चार पाँच और छः, दो फंदे फिर से स्किप करेंगे। फिर से हम छह फंदे ब्लू कलर से सीधे बनाएंगे, चार पाँच और छः, दो फंदे ये वाले फिर से जो बीच में वाइट है इनको फिर से स्किप करेंगे। लास्ट के चार फंदे फिर से ब्लू कलर से सीधे बनाएंगे। तो ये नौवीं सिलाई हमने सीधी साइड से फिर से बना के कंप्लीट कर ली है। डिजाइन की दसवीं सिलाई, दसवीं सिलाई में जो फंदे ब्लू कलर से बनाए गए हैं उनको उल्टा बनाएंगे, वाइट वाले को स्किप करेंगे, सेम दूसरी सिलाई की तरह। तो मैं ये ब्लू कलर वाले फंदे इस तरह से उल्टे बना के और वाइट वाले को स्किप कर लेती हूँ। तो पूरी सिलाई हम ये कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये दसवीं सिलाई उल्टे उल्टे वाइट कलर वाले फंदे स्किप करके बना के कंप्लीट कर ली डिज़ाइन की ग्यारहवीं सिलाई। ग्यारहवीं सिलाई को फिर से हम वाइट कलर से बनाएंगे। सेम तीसरी सिलाई की तरह बनाई जाएगी। यहाँ से आगे से थोड़ा सा चेंज होगा। दो फंदे हम वाइट कलर से सीधे बनाएंगे। अब ये वाइट वाला फंदा इधर आएगा, ब्लू वाले पीछे जाएंगे। तो इस तरह से ये इधर से इधर आएगा। वाइट वाले में डालेंगे, ब्लू वाले दोनों फंदे बैक से हम इस नीडल में डाल लेंगे इस तरह से। इसको हम सीधा बनाएंगे, एक को स्किप करेंगे, फिर से इसको सीधा बनाएंगे। अब इस फंदे को हम इधर लेके जाएंगे और दो फंदे हम ये आगे लेके जाएंगे इधर वाइट वाला। तो बैक लूप से हम दोनों में नीडल डाल के इसको यहाँ से अब आगे डालेंगे इस तरह से। अब एक और ये वाइट कलर से आएगा, इसको फिर से हम स्किप करेंगे इस तरह से। अब वाइट वाला फंदा है, इसको सीधा बुन लेंगे इस तरह से। अब दो फंदे और ये जो चार बचे हैं इनमें से दो फिर से वाइट वाले आएंगे। अब इस फंदे को इधर लेके आएंगे, ब्लू वाले फंदे फिर से हम यहाँ वाइट के पीछे लेके जाएंगे इस तरह से। तो हम आगे से नीडल ऐसे डालेंगे वाइट में और इनको निकाल के पीछे से हम वापिस इसमें डाल के इसको आगे लाएंगे। इसको फिर से हम सीधा बनाएंगे इस तरह से। अब ब्लू वाले को फिर से स्किप करेंगे, इसको सीधा बनाएंगे इस तरह से। अब ये फंदा यहाँ पर जाएगा और ब्लू वाले आगे आएंगे। तो किस तरह से बैक लूप से दोनों में ऐसे नीडल डाल के इस वाइट वाले को पीछे करेंगे, ब्लू वाले को आगे लेके आएंगे। अब एक और ये वाइट आएगा, एक को इसको स्किप करेंगे। अब वाइट वाला सीधा। अब ये चार फंदे ब्लू हैं तो इनमें से दो फंदे वाइट आएंगे इस तरह से। अब फिर से ये फंदा वाइट आगे आएगा तो इसमें नीडल डालेंगे, तीसरी सिलाई की तरह ही से हम बनाएंगे। ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी सिलाई, इसको स्किप करेंगे, इसको वाइट बनाएंगे इस तरह से। अब इस फंदे को इधर लेके जाएंगे तो बैक लूप से हम ऐसे डाल लेंगे इस तरह से। अब इसको हमने सीधा बनाना है वाइट कलर से, इसको स्किप करना है। अब बचे हैं तीन फंदे, इनको भी वाइट वाइट बुन लेना।
तो ये सिलाई हमने सीधी साइड से बनाते हुए कंप्लीट की। तो ग्यारहवीं सिलाई बन के कंप्लीट है। डिज़ाइन की बारहवीं सिलाई, बारहवीं सिलाई को हम वाइट वाले फंदे उल्टे बनाएंगे, ब्लू वाले स्किप करेंगे। तो मैं वाइट वाले उल्टे बना के ब्लू वाले स्किप कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ अगली सिलाई किस तरह से हम बनाएं। ये ब्लू वाले स्किप करेंगे, वाइट वाले उल्टे बनाएंगे, ब्लू वाले स्किप, वाइट वाले उल्टे। तो बारहवीं सिलाई उल्टी साइड से बन के कंप्लीट है। डिज़ाइन की तेरहवीं सिलाई सीधी सिलाई, तेरहवीं सिलाई को किस तरह से बनाएंगे, दो फंदे ये वाइट कलर से इस तरह से। अब ये ब्लू वाला फंदा इधर आएगा, वाइट को निकाल के इस तरह से हम ले लेंगे, इसको इधर रखेंगे। अब इसको सीधा करेंगे, इसको भी सीधा, इसको भी सीधा। अब ये ब्लू वाला इधर आएगा, वाइट वाला इधर आएगा, ऐसे लेंगे इस तरह से। इसको सीधा बनाएंगे, इसको भी सीधा बनाएंगे इस तरह से। अब इस फंदे को सीधा, इसको भी सीधा, ब्लू वाला इधर आएगा, वाइट वाला इधर आएगा। वाइट वाले ब्लू में डालेंगे, वाइट को निकाल के पीछे से हम इस तरह से डाल लेंगे, इसको इधर डालेंगे, सीधा बनाएंगे इसको, इसको भी सीधा, बीच वाले सीधे आएंगे। अब ब्लू वाला इधर आएगा, वाइट वाला इधर आएगा, तो इस तरह से लेंगे, इसको आगे डालेंगे, इसको इधर लेंगे। अब इसको भी सीधा बनाएंगे, ये बीच वाले फिर से सीधे आएंगे, दो फंदे। अब ये वाइट वाला पीछे जाएगा, ब्लू वाला आगे आएगा।
इस तरह से। अभी ये ब्लू वाला एक और वाइट बनेगा सीधा, ब्लू वाला पीछे जाएगा, वाइट वाला आगे। तो पीछे से हम नीडल डाल लेंगे वाइट वाले में, ब्लू को निकाल के यहाँ पर रखेंगे। इसको सीधा, अब इन बचे फंदों को भी तीनों को सीधा बुन लेंगे। तो ये यहाँ पर हमारी सिलाई बन के कंप्लीट है। डिज़ाइन की अगली सिलाई लास्ट सिलाई, इसको हमने पूरी सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करना है। तो मैं उल्टा उल्टा बना लेती हूँ। तो ये लास्ट सिलाई भी मैंने उल्टे उल्टे पूरे रो को बनाते हुए कंप्लीट कर लिया। अब आ गए हैं अगली सिलाई, सत्रहवीं सिलाई। आठ सिलाई का डिज़ाइन है और सोलह सिलाइयों में डिज़ाइन इस तरह से हमारा बनता हुआ आया। तो अब हमने सोलह सिलाइयाँ बन के कंप्लीट है।
तो सत्रहवीं सिलाई को फिर से हम तीसरी सिलाई की तरह ही बना,
सत्रह एक फंदा ब्लू कलर से एक को स्किप करेंगे, छह फंदे फिर से ब्लू कलर से।
सेम तीसरी सिलाई की तरह ही बनाते हुए हम इस सत्रहवीं सिलाई को कंप्लीट करेंगे।
थोड़ा सा बड़े में डिज़ाइन का फाइनल लुक कुछ इस तरह से हमारा बनता हुआ आया। तो डिज़ाइन आपके सामने है। इस डिज़ाइन को आप बच्चों के स्वेटर में, जैकेट में, cardigan में, कैप में, सॉक्स में, किसी में भी डालिए, सभी में डल के रेडीमेड से भी सुंदर डिज़ाइन बनता हुआ आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा डिज़ाइन पसंद आए, बताने का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मिलती हूँ फ्रेंड्स अगली नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तो बने रहे इसी तरह से आप हमारे चैनल के साथ।